नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूएस के नए राष्ट्रपति जो बाइडन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को फोन करके बधाई दी। इसकी जानकारी प्रधानमंत्री मोदी ने खुद ट्वीट करके दी है और बताया है कि जो बाइडन से उनकी क्या बातचीत हुई, जिसमें यूएस और इंडो यूएस स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप पे काफ़ी देर तक चर्चा हुई। इसके अलावा जो प्रायोरिटीज है दोनों देशों की, उसकी, उसको लेकर के जो बातचीत हुई उसमें कोविड-19 सबसे ऊपर रहा। climate change पे भी बात हुई, क्योंकि आपको बता दें कि climate change को लेकर के जो पेरिस में समझौता हुआ था उससे ट्रंप पीछे हट गए थे और अब एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो बाइडन से इसको लेकर के चर्चा की है। इसके अलावा भारत और चीन में जो तनाव चल रहा है इंडो पैसिफिक रीजन, इस पे काफ़ी देर तक बातचीत हुई है दोनों देशों के प्रमुखों के बीच में। और उधर से जो बाइडन ने ये आश्वस्त किया है कि इंडो पैसिफिक रीजन में अमेरिका समझ रहा है परिस्थिति को और पूरी तरीके से भारत के साथ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कमला हैरिस से बातचीत की है उसमें भी इन सारे मुद्दों को उठाया है और बताया किस तरीके से इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी में इस समय माहौल है और कैसे साथ मिलकर के काम किया जा सकता है। आपको बता दें कि अभी जो मौजूदा राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो रिपब्लिकन हैं, जबकि जो बाइडन और कमला हैरिस डेमोक्रेट हैं, यानी कि पार्टी की वहां पे सत्ता बदल रही है। अभी तक डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी हार नहीं मानी है, लेकिन तमाम देशों ने फ़ोन करके और ट्वीट करके जो बाइडन को बधाई देनी शुरू कर दी है। अमेरिका में जो परंपरा और नियम है उसके मुताबिक जनवरी में 20 जनवरी को अमेरिकन राष्ट्रपति जो चुना जाता है वो चार्ज लेता है। इस बीच जो उसे 2-3 महीने का टाइम मिलता है उसमें वहाँ की परिस्थितियों को समझता है, अलग-अलग एक्सपर्ट से मिलकर के बातचीत करता है और अपनी तैयारी करता है। उसी प्रक्रिया से जो बाइडन और कमला हैरिस गुजर रहे हैं। तो जो इंडो पैसिफिक रीजन है इसमें जिस तरीके से चीन दादागिरी कर रहा है वो चिंता अमेरिका की है, न कि केवल किसी पार्टी की। लिहाजा जो ट्रंप की नीति रही है वही बाइडन की नीति रहने वाली है, क्योंकि कोविड-19 को लेकर के अमेरिका में चीन के खिलाफ काफ़ी रोष है और खुद जो बाइडन बोल चुके हैं चीन के खिलाफ, यानी कि सबक सिखाने वाली नीति जो है अमेरिका की वो चीन के प्रति जारी रहने वाली है। स्वाभाविक रूप से जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके ये जानकारी दी है तो चीन और पाकिस्तान के कान खड़े हो गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका से हट करके चीन के नज़दीक आ चुका है, क्योंकि अमेरिका ने जो है उसको लताड़ लगाई थी आतंकवाद पे अंकुश न लगाने को लेकर के। अमेरिका पाकिस्तान को काफ़ी मदद देता रहा है, वो मदद भी कम कर दी है, जिसकी वजह से पाकिस्तान चीन की तरफ झुका। और अब जो बाइडन की जो विदेश नीति है वो ट्रंप से बहुत अलग होगी, इसकी पहले भी उम्मीद नहीं थी और बातचीत के बाद तो बिल्कुल नहीं रही। एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है कि अमेरिका को हर हाल में चीन को रोकना है, इसलिए जो बाइडन भी वही नीति अपनाएंगे जो ट्रंप अपनाते रहे हैं।
तो अब देखते हैं कि आगे और क्या-क्या डेवलपमेंट्स होते हैं। जैसे कोई जानकारी मिलेगी हम आपसे साझा करेंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।